सो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं vivo की तरफ से आने वाले एक नए अपकमिंग स्मार्टफोन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, vivo अपनी वाई सीरीज के अंदर जल्दी एक नया स्मार्टफोन मार्केट के अंदर लाने वाला है, जिसका नाम रहेगा vivo Y27 5G smartphone. इस फोन को दोस्तों गीक बेंच पर स्पॉट कर दिया गया है और इसके साथ ही दोस्तों स्मार्टफोन के काफी सारे स्पेक्स और डिजाइन वगैरह की इन्फॉर्मेशन निकलकर सामने आई है। सो आज की इस वीडियो में गाइस हम बात करेंगे इस फोन के सभी स्पेक्स के बारे में, इसकी डिजाइन के बारे में। इसके साथ ही गाइस हम बात करेंगे कि ये स्मार्टफोन आपको इंडिया में कब तक देखने को मिल सकता है और क्या प्राइसिंग वगैरह दोस्तों स्मार्टफोन की हो सकती है। तो स्वागत आप सबका Tech Roj पर। जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहे। सो दोस्तों, जैसा कि आप सबको मालूम है कि vivo की वाई सीरीज एक मिड रेंज सेगमेंट की सीरीज है और इस सीरीज के अंदर काफी कमाल के स्मार्टफोन्स बढ़िया डिजाइन के साथ में आपको देखने को मिलते हैं। अब इसी सीरीज के अंदर जल्द ही एक नया स्मार्टफोन मार्केट में आने वाला है जिसका नाम रहेगा vivo Y27 5G smartphone, जो कि ग्लोबल मार्केट के अंदर लॉन्च हुए vivo Y36 5G smartphone का रीब्रांडेड वर्जन होने वाला है। सो आज की इस वीडियो में गाइस हम बात करेंगे स्मार्टफोन के सभी स्पेक्स के बारे में और देखेंगे इसकी कैसा स्मार्टफोन ये आप सबके लिए रहेगा। अगर फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों हम बात करते हैं स्मार्टफोन की डिजाइन के बारे में, तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि इस फोन की जो डिजाइन है वो निकलकर सामने आ चुकी है, जिसके बैक साइड में आपको एक प्लास्टिक की बॉडी देखने को मिलती है, साथ ही dual camera setup flash light के सपोर्ट के साथ में आपको दिया जाएगा। वहीं बात करें दोस्तों स्मार्टफोन के फ्रंट साइड की, तो फ्रंट साइड में एक फ्लैट डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी जो कि पंच होल के कटआउट के साथ में आएगी। तो ओवरऑल दोस्तों स्मार्टफोन का डिजाइन काफी बढ़िया है और काफी कमाल की हैंड फीलिंग यहाँ पर आपको मिल जाएगी। अगर डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 6.64 इंचेस की एक आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलेगी जो कि 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ में आएगी, साथ ही फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो ब्राइटनेस और कलर्स वगैरह दोस्तों डिस्प्ले में काफी बढ़िया आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके साथ ही दोस्तों अगर आपको वीडियोज वगैरह देखना पसंद है तो काफी कमाल का भी एक्सपीरियंस आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर डिस्प्ले के बाद दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 6020 चिपसेट देखने को मिलेगा जो कि 2.4 गीगाहर्ट्ज पर क्लॉक्ड होगा और डायमेंसिटी 700 चिपसेट का रीब्रांडेड वर्जन होने वाला है। तो स्पीड वगैरह दोस्तों स्मार्टफोन में आपको काफी बढ़िया देखने को मिल जाएगी, साथ ही गेमिंग वगैरह भी काफी कमाल की यहाँ पर आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करें स्मार्टफोन की रैम और स्टोरेज के बारे में, तो यहाँ पर आपको सिक्स जीबी और एट जीबी के दो रैम ऑप्शंस देखने को मिलते हैं जो कि वन ट्वेंटी एट जीबी और टू फिफ्टी सिक्स जीबी तक की स्टोरेज के साथ में आएंगे। अगर नेक्स्ट बात करें स्मार्टफोन के अंदर कैमरा सेटअप के बारे में, तो यहाँ पर आपको रियर साइड में ड्यूल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा जिसका मेन सेंसर रहेगा 50 मेगापिक्सल का, साथ ही 2 मेगापिक्सल का एक सेकेंडरी सेंसर भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। वहीं बात करते हैं स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरे के बारे में, तो फ्रंट साइड में यहाँ पर आपको एक पंच होल का कटआउट देखने को मिलेगा जिसके अंदर 16 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा आपको दिया जाएगा, जिससे काफी कमाल की सेल्फीज और वीडियो कॉलिंग वगैरह दोस्तों आप कर सकते हैं। अगर कैमरास के बाद दोस्तों नेक्स्ट बात करें स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 5000 एमएच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी जो कि 44 वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ में आएगी। तो बैटरी बैकअप दोस्तों स्मार्टफोन का काफी बढ़िया रहने वाला है, साथ ही 44 वाट की फास्ट चार्जिंग है तो काफी जल्दी स्मार्टफोन को चार्ज भी यहाँ पर आप कर सकते हैं। अगर स्मार्टफोन के कुछ और फीचर्स के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट साइड में देखने को मिलेगा, साथ ही 3.5 पॉइंट mm का ऑडियो जैक और यूएसबी टाइप सी का सपोर्ट भी यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इसके अलावा गाइस ये स्मार्टफोन एंड्रॉइड 13 पर वर्क करेगा तो काफी कमाल की स्पीड यहाँ पर आपको 5G कनेक्टिविटी के साथ में देखने को मिलेगी। अब अगर बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन की प्राइसिंग के बारे में तो फोन की प्राइसिंग हो सकती है अप्रॉक्स सेवनटीन थाउजेंड के आसपास। इसके साथ ही गाइस ऐसे लीक्स निकल कर सामने आए हैं कि ये स्मार्टफोन आपको नेक्स्ट मंथ चाइनीज मार्केट के अंदर और उसके कुछ दिनों बाद आपको इंडियन मार्केट के अंदर भी देखने को मिल सकता है। सो गाइस ये थी सारी इन्फॉर्मेशन Vivo Y27 5G smartphone के बारे में। आप हमें बताइए आप इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस फोन को लेने में इंटरेस्टेड होंगे। अगर आपका कोई और भी कमेंट होगा तो आप वो भी लिख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए good bye, have a nice day.